shanvi ki Rasoi में फ्रेंड्स आज मोदक बनने वाले हैं, जो गणेश जी के बहुत ही प्रिय और फेवरेट प्रसाद होता है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। कढ़ाई ले ली है और इसमें हमने लिया है पोस्ता दाना। इसको हल्का ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे, ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो इसका ना ये जलने वाला स्वाद आ जाएगा। और यहाँ पे हमने लिया है एक कटोरी नारियल का पाउडर, यानी कोकोनट पाउडर लिया है। ये डालने से ना जो मोदक है वो बहुत सॉफ्ट और बहुत टेस्टी बनता है, तो इसको ज़रूर आप डालें, अगर है तो, नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। देखिए इसका कलर हल्का ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और सेम कढ़ाई में ही मैं एक कप या एक कटोरी आप घी डालें मेजरमेंट के लिए। जैसे हम एक कटोरी हमने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है। मैं आज आपको मोदक बनाना बता रही हूँ गेहूं के आटे से, तो बहुत टेस्टी बनता है। बेसन से भी बनता है, लेकिन गेहूं के आटे से मैं बनाना बता रही हूँ। तो इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे, ताकि ये चिपके नहीं, जले नहीं, इसलिए हमको इसको स्लोली स्लोली इस तरीके से चलाना है। इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसको मिलाते रहेंगे ताकि ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो। अभी आपको लग रहा है कि ये ज़्यादा ड्राई है, लेकिन जैसे जैसे ये मिलता जाएगा वैसे वैसे इसका जो है बहुत अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं इसकी जो घी है ना वो अलग से मेल्ट हो रही है जितना हम इसको मिला रहे हैं। देखिए बिल्कुल हलवा जैसा बन चुका है ये। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे निकाल लिया है इसका। देखिए इसका थिकनेस कैसा है और कितना अच्छा लग रहा है। मैंने यहाँ पे जब बनाया था तो बहुत थिक लग रहा था, लेकिन अब ठीक है। और इसी में हमने ले लिया है एक कटोरी चीनी और गर्म दूध मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। ये चीनी और दूध का जो मिश्रण है ना, ये ज़रूर डालें। तो एक कटोरी हमने चीनी लिया है, वहाँ हमने दो कटोरी दूध लिया है, उबला हुआ दूध। और इसको भी हम अच्छे से चला लेंगे ताकि जो चीनी है ना वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो देखिए चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और बहुत ही अच्छा है। इसको हम कंटिन्यू थोड़ा गाढ़ा करेंगे ताकि जो इसकी स्वाद है ना और ज़्यादा टेस्टी बने। और जो हमने नारियल और पोस्ता दाना का जो रोस्ट करके रखा था वो इसमें ऐड कर दिया है। इसको भी अच्छे से हम मिला लेंगे ताकि इसमें जो है ना गुठली ना पड़े। तो इस देखिए हम इस तरीके से इसको मिलाते रहेंगे कंटिन्यू। तो ये भी अच्छे से मिल चुका है। अब हमने जो आटे का बनाया था ना घोल, वो इसको हम इसमें डाल देंगे। आपको फ्रेंड्स बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि ये आटे का मोदक है, बहुत ही टेस्टी और सुपर डिलीशियस बनता है ये। तो इसको भी हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि ये पकड़े नहीं, इसमें जले नहीं।
तो देख सकते हैं इसको हम ऐसे चलाते चलाते बिल्कुल ये सोख लिया है दूध और चीनी दूध का जो मिश्रण था वो प्रॉपर इसमें सेट हो चुका है। आप इसको जितना मिलाएंगे ना उतना ही सॉफ्ट और उतना ही टेस्टी मोदक बनेगा। तो देखिए ये कढ़ाई छोड़ रही है, इसका मतलब फिर परफेक्ट बनकर रेडी है। तो चलिए अब इसको एक थाली में निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे मैं थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी और साथ में हमने यहाँ पे डाला है इलायची पाउडर और इसको भी हम मिला लेंगे। तो देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना हुआ है ये बैटर, मोदक का बैटर बहुत ही सॉफ्ट बना हुआ है। तो अब मैं क्या करूँगी, जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक मैं इसको कुछ ड्राई फ्रूट्स है जो कर, हमने फाइन चॉप किया है उसको हम इस तरीके से मिला लेंगे इसमें फिलिंग करने के लिए। यहाँ पे हमने लिया है एक चम्मच नारियल का पाउडर और एक ही चम्मच लिया है भूरा भूरा चीनी का पाउडर और एक चम्मच हमने यहाँ पे दूध लिया है और इसको भी मिला लेंगे अच्छे से, ताकि जो इसकी जो फिलिंग होगी ना वो चिपकेगी, अच्छे से होगी। ड्राई रहेगा तो वो निकल जाएगा ना, इसलिए। तो देखिए थोड़ा थोड़ा गीला गीला सा हो चुका है। अब चलिए जो हमने मोदक के लिए मेन प्रोसेस है वो ये है, इसको थोड़ा सा और हम मिला लेंगे। तो दो तीन मिनट हमने इसको और गूँथ लिया है अच्छे से। अब हमने यहाँ पे डाई लिया है, यहाँ पे हमने थोड़ा सा तेल डाला है इसमें, मतलब घी से ग्रीस किया है ताकि ये आसानी से निकल जाए। अब मैं इसमें पहले थोड़ा सा डालूँगी ये आटे वाला जो है, उसके बाद हम चारों तरफ इस तरीके से फैला लेंगे ताकि जो हमने ड्राई फ्रूट्स की जो फिलिंग करेंगे ना वो अच्छे से हो। तो देखिए हमने चारों तरफ से फैला लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी ये ड्राई फ्रूट्स और ऊपर से फिर से मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ये आटे का जो हमने बनाया है ना वो। और ये गेहूं के आटे का है फ्रेंड्स, और इतना अच्छा बना है कि क्या मैं बताऊं आपको। ये बहुत ही अच्छा टेस्टी बनकर तैयार है मोदक। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स कि कैसी लगी आपको रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye, happy Ganesh Chaturthi, Ganpati Bappa Morya और shanvi ki Rasoi Hindi को। Thank you for watching.